1500 करोड़ रुपए के Gurugram-Manesar भूमि घोटाले में वांछित महिला Mumbai में की गई गिरफ्तार। दिल्ली और हरियाणा में धोखाधड़ी के मामलों में 23 मामलों में भगोड़ी महिला को किया गया गिरफ्तार, जिसमें Gurugram-Manesar औद्योगिक मॉडल टाउनशिप जमीन हड़पना घोटाला शामिल है। दिल्ली की अपराध शाखा ने और एक टीम ने Mumbai से इसे गिरफ्तार किया है। बता दें कि विशेष पुलिस आयुक्त रविंद्र सिंह यादव ने बताया कि ये आरोपी महिला सोना बंसल है। क्राइम ब्रांच की टीम ने मोस्ट वांटेड भगोड़े जोड़े का पता लगाने के लिए सावधानी से काम किया। इंस्पेक्टर अरुण सिंधु को आरोपी के बारे में गुप्त सूचना मिली जो Mumbai में छिपा था। जानकारी विकसित की गई और Mumbai टीम को वहां भेजा गया। Mumbai में एक हाई एंड सोसाइटी में छापा मारा गया, जिसमें सोना बंसल को गिरफ्तार किया गया। हालांकि उसके पति अतुल बंसल वहां नहीं मिले। इसके अलावा ठिकाने का पता किया जा रहा है। दोनों दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली के मूल निवासी हैं। वे नकली नाम से वहां रह रहे थे। उन्होंने सुलोचना और अरुण गुप्ता की पहचान के जाली और नकली दस्तावेज तैयार कराए थे। पूछताछ के दौरान उसने दावा किया कि उसके पति की कुछ साल पहले मृत्यु हो गई थी, लेकिन अब वो अपने दावों को साबित करने में विफल रही। आरोपी अतुल बंसल और उसकी पत्नी सोना बंसल 1500 करोड़ रुपए के Gurugram-Manesar औद्योगिक model township land grab scam सहित हाई प्रोफाइल सफेद पोश आर्थिक अपराधों में वांछित थे। दोनों ने अपने बेटे आदित्य बिल्डवेल नाम की एक फर्म बना रखी थी, जिसके ये निदेशक थे। ईडी ने मानेसर पुलिस स्टेशन गुरुग्राम में दर्ज प्राथमिकी के आधार पर मनी लॉन्ड्रिंग की जांच शुरू कर दी है। ईडी ने एबीडब्ल्यू इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड के अतुल बंसल और उनकी पत्नी सोना बंसल पर कई आरोप लगाए हैं। इसके अलावा और अन्य व्यक्तियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है। जांच में पाया गया है कि आरोपियों ने किसानों और भूस्वामियों से जमीन का हड़पने का डर दिखाकर उन्हें मामूली दरों पर हड़प लिया। उनकी भूमि के अधिग्रहण के संबंध में अभियुक्तों पर विश्वास करने, अधिग्रहण के लिए अपनी जमीन खोने के डर से किसानों और भूमिधारकों के लिए जमीन बेच दी। उन्होंने विभिन्न बिल्डरों को इसे बेचा है, लाइसेंस प्राप्त किया, धोखाधड़ी से भारी मुनाफा कमाया है। बता दें कि सीबीआई ने सितंबर 2015 में आरोपी व्यक्तियों के खिलाफ किसानों को धोखा देने, उनकी 400 एकड़ जमीन औने-पौने दामों में हड़पने का आपराधिक मामला भी दर्ज किया गया है। 1600 करोड़ रुपए आंकी गई थी जमीन की कीमत, लेकिन उसे 100 करोड़ रुपए में खरीद लिया। 2018 में पंचकुला कोर्ट ने उन्हें घोषित अपराधी सिद्ध किया है। उसकी गिरफ्तारी पर दिल्ली पुलिस द्वारा पचास हजार रुपए का नगद इनाम भी घोषित किया गया है। इस जमीन घोटाले के अलावा फर्म ने अपना कोई भी प्रोजेक्ट बायर्स को डिलीवर नहीं किया है।